Hello everyone, P S classes से मैं प्रशांत सर आप सभी का वेलकम करता हूं। जी दोस्तों, आप सभी का वेलकम है और इस पढ़ने पढ़ाने के सफ़र में आपके प्रशांत सर आ चुके हैं। तो आज हम पढ़ने वाले हैं काइंड्स ऑफ नाउन में दो नाउन इसके पहले मैंने क्लियर कराई थी। एक का नाम प्रॉपर बताया था जिसे बोलते हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा, और दूसरे को अगर हमने समझने की कोशिश की थी तो क्या मैंने समझा था कि कॉमन नाउन जिसको बोलते हैं जातिवाचक संज्ञा। लेकिन दोस्तों आज हम समझने की कोशिश करेंगे कि कलेक्टिव नाउन क्या होता है। तो चलिए हम बात करते हैं कलेक्टिव नाउन के बारे में। तो जो हमारा सफ़र बनने जा रहा है वो है थर्ड, जिसको हम बोलते हैं कलेक्टिव, कलेक्टिव नाउन के नाम से जाना जाता है। हिंदी में बोलते हैं समूहवाचक संज्ञा, समूहवाचक संज्ञा। अब अगर इसे समझने की कोशिश किया जाए तो इसका जो डेफिनेशन हमारा बन करके आता है वो है कि collective noun, collective noun is the name of a group of person or thing, a group of person or things, or things, O R होगा बेटा, or things is called, is called collective, collective noun. अर्थात इसे हिंदी में समझने की कोशिश करते हैं। कलेक्टिव नाउन उसे कहा जाता है जिससे किसी व्यक्ति के समूह का बोध होता है, जिससे वस्तुओं के समूह का बोध होता है। आइए समझने की कोशिश करते हैं। कलेक्टिव नाउन का जो वर्ड्स होता है स्पेशल, उससे समूह का बोध निकलता है। किसका बोध निकलता है? समूह का। और किसी न किसी समूह का वो बोध कराएगा। जैसे मान लीजिए, जैसे मान लीजिए हमने लिखा, जैसे मान लीजिए लिखा गया स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स है, और स्टूडेंट्स मीन्स होता है विद्यार्थी। क्या होता है? विद्यार्थियों हो जाएगा। स्टूडेंट का मतलब क्या हो गया? विद्यार्थियों, ये हो जाएगा विद्यार्थियों, विद्यार्थियों। तो अब हमें ये समझना है कि स्टूडेंट के लिए कौन सा समूह वर्ड हमारे सामने है, तो वो क्या है? अ क्लास। क्या है? क्लास ऑफ स्टूडेंट होता है। ये जो क्लास है, ये जो क्लास वर्ड है, ये समूह है। क्लास मीन्स क्या होता है? समूह। और आप मीन्स यहां पर क्या हो गया? का।
किसका समूह है? विद्यार्थियों का समूह है। अगर हम समझें कि क्लास किसके समूह को बोध कराता है तो विद्यार्थी के समूह के बोध कराता है। किससे बोध कराता है? विद्यार्थी के समूह को। जैसे मान लीजिए एक वर्ड्स मैंने यहां पर और लिखने की कोशिश की, मान लीजिए, मान लीजिए हमने लिखा कैटल। कैटल मीन्स क्या होता है? कैटल मीन्स होता है पशु। क्या होता है? पशु होता है। कैटल मीन्स क्या होता है? पशु। और पशु के झुंड के समूह के लिए जिस वर्ड का हम यूज करेंगे वो क्या होगा? कलेक्टिव नाउन। जैसे हमने कहा हर्ड। तो जो हर्ड वर्ड बेटा है, जो हर्ड वर्ड फ्रेंड्स, वो क्या है? हर्ड मीन्स समूह होता है, लेकिन किसका समूह होता है? वो होता है कैटल का। किसका होता है? कैटल का। आइए फिर कुछ क्वेश्चन लेते हैं यहां पर। जैसे हमने लिखा जज। जज मीन्स क्या होता है? न्यायाधीश। न्यायाधीश होता है। और न्यायाधीश, बहुत सारे अगर न्यायाधीश हैं तो उनके लिए समूह का वर्ड बताना पड़ेगा। तो हम समझने की कोशिश करते हैं तो होता है अ, और जो जज होता है वो किस, उसके समूह को हम जूरी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जूरी। तो ये हो गया अ जूरी ऑफ जज। जज ना होकर जजेस हो जाएगा क्योंकि प्लूरल हो जाता है नाउन। तो ओवरऑल अगर हम देखने की कोशिश करें तो ऐसा वर्ड्स कलेक्टिव नाउन कहलाता है जिसमें समूह का बोध होता है। जी दोस्तों, किसका बोध होता है? समूह का बोध होता है। जैसे क्लास जो है क्या है? समूह का बोध करा रहा है किसके? स्टूडेंट्स के। जैसे हर्ड जो है समूह का बोध करा रहा है किसके? कैटल के। यहां पर जो जूरी है वो किसके समूह का बोध करा रहा है? जज के। तो आपने यहां पर समझ लिया कि जो कलेक्टिव नाउन होती है, जो कलेक्टिव नाउन होती है उसमें समूह का बोध होता है। किसका बोध होता है? समूह का। और उस वर्ड्स को हम बनाने की कोशिश नहीं करते हैं, वो बना हुआ होता है। जैसे देखिए क्लास, ये समूह है किसका? स्टूडेंट्स का। हर्ड, ये समूह है किसका? कैटल का। जूरी, ये समूह किसका है? जजेस का। अगर हम समझने की कोशिश करें तो यहां पर हमने कर दिया एन, और मान लीजिए ऑफ सोल्जर कर दिया। सोल्जर्स मीन्स क्या हो गया? सैनिकों हो गया। तो अगर हम बात करें कि सोल्जर्स के लिए समूह अगर हमें बनाना है तो किस वर्ड का यूज करेंगे, तो वो हो जाएगा आर्मी। क्या हो जाएगा? आर्मी। आर्मी जो है एक कलेक्टिव नाउन है और ये समूह का बोध कराता है किसके? सोल्जर्स के। तो आपने इस चीज को बड़े बेहतरीन तरीके से समझा कि जो कलेक्टिव नाउन होती है उसमें, उसमें जो होता है एक समूह का बोध होता है। जैसे मान लीजिए आपके पास अंगूर है और अंगूर का गुच्छा है, तो आपने कहा ऑफ ग्रेप्स माने हमने लिख दिया, यहां पर ग्रेप्स हमने कर दिया, ग्रेप्स माने होता है अंगूर। अब अंगूर के झुंड के लिए, जैसे झुंड किस शब्द से अंगूर का होगा, तो वो हो गया बंच। क्या हो गया? बंच हो गया।
और अ बंच ऑफ ग्रेप्स कर दिया गया, मतलब ये जो बंच है ना, ये गुच्छा का बोध करा रहा है। अब गुच्छा क्या होता है? समूह है, उसमें बहुत सारे हैं, इसका मतलब ये हमारा क्या हुआ? कलेक्टिव नाउन हो गया। तो कलेक्टिव नाउन वह वर्ड होता है जिससे समूह का बोध होता है। कैसे समूह का बोध होता है? तो किसी व्यक्ति के समूह का बोध होगा या वस्तु के समूह का बोध होगा। जैसे मान लीजिए अगर हम रोबर की बात करें, रोबर्स होते हैं, तो रोबर्स के समूह को अगर आपको दिखाना है तो क्या लिखेंगे? A gang, a gang, a gang of robbers, a gang of robbers. तो चीजें कंफर्म हो रही है। अगर आप देखने की कोशिश करें तो जो डाकुए होते हैं, जो डाकू होते हैं, उनके समूह को अगर दर्शाना है, अगर उनके समूह को दर्शाना है तो क्या आप लिखेंगे? गैंग। क्या लिखेंगे? गैंग। अब मान लीजिए अगर यहां पर हम हर्ड लिख देते हैं कि हर्ड माने समूह तो होगा, लेकिन किसका समूह होगा? देखिए हर्ड किसका समूह होगा? कैटल का होगा। तो इसीलिए स्पेशल वर्ड्स बने हैं समूह के लिए जो बताते हैं कि इसमें किसका समूह होता है। जैसे क्लास का हमने नाम लिया, आपके सामने इमेजिन एक इमेज बन गया कि स्टूडेंट के लिए। जैसे हमने कहा आर्मी, तुरंत इमेज बन गया कि सोल्जर के लिए होता है। आर्मी क्या है? एक समूह वर्ड है, कलेक्टिव नाउन है। सोल, अ, क्लास क्या है? कलेक्टिव नाउन है। हर्ड क्या है? कलेक्टिव नाउन है। तो आइए हम देख लेते हैं, ये सारे वर्ड्स आपके कलेक्टिव नाउन के अंतर्गत आ जाते हैं। जैसे कि आपने कहा हर्ड, जैसे कि आपने कहा जूरी, जैसे कि आपने कहा क्लास, जैसे कि आपने कहा आर्मी, जैसे आपने कहा <clears throat> ग्रुप, जैसे अगर समझा जाए तो गैंग। ये जो सारे वर्ड्स हैं ना, ये क्या है? कलेक्टिव वर्ड है, कलेक्टिव नाउन है और इनसे समूह का बोध हो रहा है। तो जी दोस्तों, अगर आप पहली बार मेरे चैनल को विजिट कर रहे हैं तो लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और राइट साइड में बेल आइकन के बटन को दबा दीजिएगा ताकि सबसे पहले हमारी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। जी दोस्तों, तो चलिए कमेंट करके भी बताइएगा कि कैसा हमारा क्लास लग रहा है। अब हम पढ़ने की कोशिश करेंगे मटेरियल नाउन के बारे में। किसके बारे में दोस्तों? मटेरियल नाउन। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं मटेरियल नाउन। अब हमने फोर नाउन नंबर पे समझा, जिससे हम बोलते हैं मटेरियल, मटेरियल नाउन कहा जाता है। और मटेरियल नाउन की जो हिंदी होती है होती है पदार्थ, पदार्थ वाचक संज्ञा, वाचक संज्ञा। दोस्तों जब हमने समझने की कोशिश की तो एक बात समझ में यहां पर आने लगी, सुन रहा है ना, समझ रहा है ना, तो एक बात समझ में आई कि जो हमारी मटेरियल नाउन होती है ना, उससे किसी दूसरे वस्तु का निर्माण किया जाता है, उससे किसी दूसरे वस्तु का निर्माण किया जाता है। तो हम कह सकते हैं अ substance, a substance of things, things of which, of which things are made, things are made. जी दोस्तों, बात समझ में आ रही होगी। हमने यह समझने की कोशिश की, हमने क्या समझने की कोशिश की कि अ सबस्टेंस ऑफ थिंग्स, कुछ ऐसे पदार्थ हैं जिनसे दूसरी वस्तुओं का हम निर्माण कर सकते हैं, वो कहा जाता है, सुन रहा है ना, मटेरियल नाउन के नाम से जाना जाता है। जैसे अगर हम समझने की कोशिश करें तो यहां पर हिंदी में भी आप समझ सकते हैं कि ऐसे पदार्थ, ऐसे पदार्थ जिनसे, जिनसे दूसरी वस्तुओं का निर्माण किया जाता है, दूसरी वस्तुओं का, वस्तुओं का निर्माण किया जाता है, निर्माण किया जाता है, जाता है, उसे मटेरियल नाउन कहते हैं, उसे मटेरियल नाउन कहा जाता है, कहा जाता है। तो जब यहां पर आप समझने की कोशिश करेंगे, हर उस वर्ड को मटेरियल नाउन कहा जा सकता है जिससे कोई दूसरी वस्तु बनाई जा सकती है। तो जैसे हमने समझने की कोशिश की, हमने गोल्ड लिया, वर्ड क्या लिया, गोल्ड। और गोल्ड माने होता क्या है, सोना होता है। तो सोना से क्या आभूषण नहीं तैयार किए जाते हैं, किए जाते हैं। आपने कहा सर ये हो जाएगा। फिर हमने कहा सिल्वर ले लीजिए, सिल्वर मीन्स क्या होता है, चांदी। क्या होता है, चांदी। क्या चांदी से दूसरी वस्तु नहीं बनाई जाती है? आपने कहा सर बनाई जाती है। हमने कहा आयरन, क्या आयरन से दूसरी वस्तु का निर्माण नहीं होता है, जिसे हम बोलते हैं हिंदी में लोहा। अगर हम समझने की कोशिश करें मिल्क, और मिल्क को समझा तो क्या है, दूध। दूध से आप देखिए पनीर बनाते हैं, मिठाई बनाते हैं, तो मिल्क भी हमारा क्या है, मटेरियल नाउन है। मतलब ऐसी आ, वो सारी वस्तुएं जिनसे दूसरी वस्तु का निर्माण होता है उसे मटेरियल नाउन कहा जाता है। मान लीजिए हमने वुड लिया, वुड मीन्स क्या होती है, लकड़ी होती है। क्या होती है, लकड़ी होती है। तो क्या लकड़ी से अलग-अलग टाइप्स के चीजें नहीं बनाई जाती हैं? बिल्कुल बनाई जाती हैं। इसके अंतर्गत पेट्रोल भी आ जाता है। क्या आता है, पेट्रोल भी आ जाता है। और अगर हम समझने की कोशिश करें तो इसका जो ओवरऑल कंक्लूजन निकलता है, हर उस वर्ड को हम मटेरियल नाउन कहते हैं, हर उस वर्ड को हम मटेरियल नाउन कहते हैं जिससे किसी दूसरी वस्तु का निर्माण होता है। जैसे कि यहां पर gold, silver, iron, milk, wood, petrol, इन सारी चीजों को आपने समझ लिया, तो ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। दूसरी चीज इसमें थोड़ा सा ध्यान देना आपको कि जब मटेरियल नाउन होता है दोस्तों तो एक चीज ध्यान देना है, इसके साथ आर्टिकल का यूज नहीं होता है। आप ध्यान दीजिएगा, नो यूज ऑफ आर्टिकल, इसके साथ article a, an and the का यूज नहीं होता है। आपके पास तीन आर्टिकल्स होते हैं, एक है ए या अ बोलते हैं, दूसरा एन, ये दोनों क्या है, इंडेफिनिट है, और ये क्या है, डेफिनिट। इन आर्टिकल का यूज नहीं होता है, लेकिन विशेष परिस्थितियों में वो सारी चीज आर्टिकल में बताई जाएगी कि मटेरियल नाउन के साथ केवल द आर्टिकल आ सकता है विशेष परिस्थिति में। तो दोस्तों आपने सीख लिया कि मटेरियल नाउन वह नाउन है जिससे किसी दूसरी वस्तु का निर्माण किया जाता है, इसमें आर्टिकल ए एन द का यूज नहीं किया जाता है, विशेष परिस्थिति में आर्टिकल द का यूज हो सकता है। और आपने समझने की कोशिश की, जैसे हमने वर्ड्स को देखा गोल्ड, जैसे हमने वर्ड्स को देखा सिल्वर, आयरन, मिल्क, वुड, तो एक बात हमने समझ ही लिया, तो एक बात हमने समझ लिया कि इससे दूसरी वस्तु को बनाया जाता है, इसलिए क्या है, this is material noun. This is क्या बेटा मेरे प्यारे दोस्तों, क्या हुआ, मटेरियल नाउन। एक लाइक तो बनता है, समझ में आ रहा है, कमेंट करके भी बताइए, कमेंट करके भी बताइए। ये पेट स्पेशल क्लासेस चलाया जा रहा है इंग्लिश का, और हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर चौरानवे तिरपन चौंतीस बयालीस बयालीस पर कॉल करके या व्हाट्सएप करके ऑनलाइन बैचेज आप ले सकते हैं, या आप चाहें तो रिकॉर्डेड कंप्लीट वीडियो भी ले सकते हैं। हमारी टीम आपसे बात करेगी और आपको सारे प्रोसेस को बताएगी। जी दोस्तों, तो चलिए अब हम बात करेंगे एब्स्ट्रैक्ट नाउन के बारे में। किसके बारे में बात करेंगे? एब्स्ट्रैक्ट नाउन के बारे में। चलिए जाने की कोशिश करते हैं कि एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्या होती है। तो अब हमारी जो आखिरी नाउन है उसका नाम क्या है? एब्स्ट्रैक्ट, एब्स्ट्रैक्ट नाउन कहा जाता है। और अगर इसे समझा जाए, अगर इसे समझा जाए तो इसे बोलते हैं भाववाचक, भाववाचक संज्ञा कहा जाता है, भाववाचक संज्ञा कहा जाता है। अर्थात ना तो इसे आप देख पाएंगे, ना तो इसे आप छू पाएंगे। तो क्या कर सकते हैं? ना तो आप इसे पकड़ पाएंगे, ना तो आंखों से देख पाएंगे, तो क्या कर सकते हैं? केवल फील कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? फील कर सकते हैं हृदय से। तो हम समझने की कोशिश करते हैं, आइए, कि एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्या होती है। तो चलिए बात करते हैं abstract noun. Abstract, abstract noun is a word, a word of which, of which, जिससे you can find, you can find, you can find only quality, quality, state, state, feeling, feeling and and action, and action. दोस्तों ध्यान देना है कि जो अब्स्ट्रैक्ट नाउन होती है, भाववाचक संज्ञा होती है, उससे केवल हम क्या कर सकते हैं, फील कर सकते हैं, उसे ना तो छू सकते हैं ना तो देख सकते हैं। और उसके अंतर्गत हमें क्वालिटी मिलती है, स्टेट मिलता है, फीलिंग मिलती है एंड एक्शन मिलता है। तो आइए समझने की कोशिश करें। क्वालिटी मीन्स होता है गुण, और स्टेट माने होता है अवस्था, और फीलिंग माने होता है भावना, भावना, और समझे तो एक्शन माने होता है कार्य। क्या होता है? कार्य। और स्टेट मीन्स होती है अवस्था। तो वन बाय वन हम समझने की कोशिश करते हैं कि क्या-क्या चीजें इसके अंतर्गत आएंगी। तो पहला अगर हम समझने की कोशिश करें तो वो है क्वालिटी। क्या है क्वालिटी? क्वालिटी में क्या मिल सकता है? ऑनेस्टी। क्या है बेटा? ऑनेस्टी, जिसे क्या बोलते हैं? ईमानदारी। ईमानदारी जो हमारी है कैसी नाउन है? क्या ईमानदारी को देख पाओगे? नहीं, केवल क्या करते हो? महसूस करते हो। अगर हम बात करें काइंडनेस, काइंडनेस तो काइंडनेस क्या है? दया। तो क्या दया को आपने कभी देखा है? आपने नहीं कहा कि सर नहीं, केवल हमने महसूस किया है। केवल हम क्या करते हैं तो महसूस करते हैं। समझ रहा है ना तू? चलिए ठीक है, आप समझ रहे होंगे। आगे हमने कहा, आगे हमने कहा कि दूसरा जो हमारे पास आता है बेटा वो आता है स्टेट। क्या आता है? स्टेट। अब स्टेट का मतलब ये हो गया कि स्टेट माने होता है अवस्था। क्या होता है? अवस्था। और अवस्था के अंतर्गत स्टेट मीन्स होता है अवस्था, और अवस्था के अंतर्गत क्या आएगा? आपकी गरीबी आएगी, ठीक, आपका बचपन आएगा, लड़कपन आएगा, जवानी आएगी। तो बात करते हैं, इसमें हमने एक अवस्था लिखा बॉय और जोड़ा क्या इसमें? हुड। तो इसे क्या बोलते हैं? लड़कपन, लड़कपन हो गया, ठीक। अगर हमें कहें तो चाइल्डहुड हो गया, चाइल्ड, और इसमें जोड़ा क्या? हुड, तो क्या बन गया? बचपन। चाइल्ड मीन्स क्या होता है? बच्चा, तो बच्चा से क्या बन गया? बचपन। और आगे अगर समझने की कोशिश करें तो स्टेट के अंतर्गत पॉवर्टी भी आ जाएगा। पॉवर्टी का मतलब क्या हो गया? गरीबी। गरीबी भी क्या है? एक अवस्था है। तो आप समझने की कोशिश करिएगा, अवस्था का मतलब कि जहां पर क्या हो, लड़कपन हो, बचपन हो, गरीबी हो, अमीरी हो, ऐसी चीजों का बोध हो रहा है। तो आप देख रहे हैं कि जहां पर पन लगा मिल रहा है वो किसके अंतर्गत जा रहा है? भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत। इसका मतलब जिस नाउन में हुड लगा होगा, क्या लगा होगा? हुड लगा होगा, वो सब क्या होगी? एब्स्ट्रैक्ट नाउन होगी। तो अभी आपको कीवर्ड्स बताए जाएंगे।
तीसरा अगर हम बात करने की कोशिश करें तो हमारे सामने क्या आ रहा है? फीलिंग। क्या रहा है? फीलिंग। और फीलिंग मीन्स होता है भावना। जैसे आपने कहा I hate you, I love you, तो समझने की कोशिश करना, मैं हेट मीन्स क्या होता है? घृणा करना, और लव मीन्स क्या होता है? प्रेम करना। तो समझने की कोशिश करना, क्या इसे आप देख सकते हैं? आपने कहा नहीं सर, केवल हम फील करते हैं। हेट को क्या करते हैं? फील करते हैं। तो जिस चीज़ को फील करते हैं वही क्या होती है? एब्स्ट्रैक्ट नाउन होती है। और इसके अंतर्गत अगर तीसरा सफर हम समझने की कोशिश करें तो एक दायरा क्या बनता है? वो बनता है हमारे पास एक्शन। क्या बनता है? एक्शन, जिसको हम बोलते हैं कार्य। क्या बोलते हैं? कार्य कहा जाता है। और अगर आप समझने की कोशिश करें तो बनता कैसे, जैसे यहां पर लिखा गया लव और इसमें क्या जोड़ दिया? टी ई आर जोड़ा तो क्या बन गया? लाफ्टर। लाफ्टर मीन्स क्या होता है? हंसी होता है। हंसी होता है। क्या हंसी कभी आपने देखा? क्या हंसी को कभी आपने देखा है? आपने कहा नहीं सर, केवल हम महसूस करते हैं। क्या करते हैं आप? केवल महसूस करते हैं। तो इन सारी चीजों को आपने समझने की कोशिश की। इसके साथ ही साथ अगर आपसे कहा जाए कि फ्लाइट, अगर फ्लाइट कहा जाए उड़ान, फ्लाइट मीन्स क्या होता है? उड़ान होता है। अब उड़ान क्या है? एक एक्शन है। लेकिन क्या आपने उड़ान को कभी देखा है? आपने कहा नहीं सर, केवल हम महसूस करते हैं। इसका मतलब आपकी एब्स्ट्रैक्ट नाउन वह हो जाएगी जिसमें केवल आपको क्या करना होता है? महसूस करना होता है। और महसूस करने के अंतर्गत आप किसको महसूस कर सकते हैं? क्वालिटी को, किसको? स्टेट को, किसको? फीलिंग को, एंड सुन रहा है ना, एक्शन को। अब हम कुछ कीवर्ड पर बात करते हैं कि जहां पर आपको, जहां पर आपको ऐसे वर्ड्स दिखाई देंगे, कीवर्ड्स की बात करें, कुछ ऐसे वर्ड्स दिखाई देंगे जो आपको इंडिकेट करेंगे कि ये आपकी जो है एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। जैसे अगर कहीं पर नेस लिखा मिल जाए, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। हुड लिखा मिल जाए, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। ठीक, अगर आप समझने की कोशिश करें, अगर कहीं पे टी आर ई डी मिल जाए तो क्या है? ये आपका एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। तो नेस है, हुड है, टी आर ई डी है। अगर कहीं पर आपको टी आई ओ एन मिलता है तो ध्यान दीजिएगा क्या है, ये भी एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। इसके साथ ही साथ आई ओ एन मिलता है तो भी क्या है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। या किसी एंड में ए एन सी मिलता है तो भी क्या है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। या एस आई ओ एन मिलता है तो भी क्या है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। तो ये आपने कीवर्ड सीख लिया कि ये सारी चीज़ें क्या हो जाएंगी, एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो जाएंगी। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, हमने कहा काइंड, क्या कहा, काइंड, इसमें जुड़ा क्या मिला, नेस, तो क्या बन गया, काइंडनेस। ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन हुआ कि नहीं हुआ?
आपने कहा सर एस I O N का क्या होगा? हमने कहा विजन। क्या कह दिया? विजन। और विजन में देखिए क्या लगा, दृश्य। दृश्य को क्या करते हैं आप? केवल महसूस करते हैं, तो विजन क्या एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। अगर हमने कहा डिसीजन, डिसीजन में क्या लगा है? आई ओ एन लगा है, तो ये भी क्या है? एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। केवल, केवल क्या कर सकते हैं आप? फीलिंग कर सकते हैं। तो ओवरऑल मिलाकर के, सब मिलाकर के ये ऐसी नाउन होती है जिसे केवल क्या कर सकते हैं, तो सुन रहा है ना तू, केवल आप क्या कर सकते हैं, तो केवल फील कर सकते हैं। और इसके अंतर्गत थ्री फोर पॉइंट्स आएगा, quality, state, feeling and action. तो जी दोस्तों, आज का इस वीडियो में आपको कंप्लीट जो है नाउन बता दी गई है और इसके बाद तुरंत जो है नेक्स्ट वीडियो आपको मिलेगी जो होगा नाउन के जेंडर के बारे में। तो दोस्तों ये नाउन के बारे में एक कंप्लीट वीडियो हो गया। नाउन का दो कंप्लीट वीडियो आपको मिला, एक में प्रॉपर नाउन के बारे में और कॉमन के बारे में बताया गया है। अगर आपने इसे नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर के देख लीजिएगा। लिखा है कि upsssc pet english classes, तो वहां पर आपको सारा मतलब इंग्लिश का कंप्लीट कोर्स मिल जाएगा। दोस्तों तीन काम करना बिल्कुल मत भूलिएगा, like, subscribe and share also. और कमेंट करके बताइएगा कि ये वीडियो कैसा लग रहा है। हमारे पेड बैच लेने के लिए चौरानवे तिरपन चौंतीस बयालीस बयालीस पर आप कॉल कर सकते हैं या हमारे उसी व्हाट्सएप नंबर पर आप मैसेज भेज करके अपनी एक सीट सुनिश्चित कर सकते हैं। और प्रशांत सर से जुड़ने का मतलब टॉप रैंकर बनना। तो दोस्तों आपने एंड तक वीडियो को देखा, thank you so much everyone. इसी तरीके से अपना प्यार बनाए रखिएगा ताकि मैं आप सबकी सेवा कर सकूं। Thank you so much everyone.